खेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस कि इन्फिनिक्स नौट फोटी प्रो फोन में आप लोग मैसेज नौट सेंडिंग प्रोब्लेम को कैसे सॉल्ब कर सकते हो अगर आपक आपके फोन में आप लोग मैसेज से रिलेडर इन सबी प्रोब्लेम को सॉल्ब कर सकते हो तो आज के वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसाना है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी जरूर से कर लिजए तो चलिए गया इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैसेज प्रोब्लेम को सॉल्ब करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फोन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद थोरा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा इस एप मैनेजमेन का तो इस एप मैनेजमेन के option पे आपको क्लिक करते हैं क्लिक करते ही एप लिस्ट का option मिलेगा एप लिस्ट पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके फोन में इतने भी एप सोंगे सब शो हो जाएंगे और यहाँ पर से एपका message के जो app होते हैं इसको धून लेना है आप Girls करकी डूंब सकते हो और नौर्मेली scroll करकी घूंब सकते हो धूनने के बाद उस पे क्लिक कर देना है प्लिक करने के बाद Does certified positive consumer a केची पी खैसे खरेंगे क्लिक करते ही clear मेसेश प्रॉब्लेम भी सॉल्फ हो जाएगा अगर फिर भी सॉल्फ नहीं हो रहे गाई तो आपको जो है अपने एक बार नेटवोक सेटिंग्स को रिसेट कर देना क्योंकि नेटवोक नहीं होने से भी आपका मैसेश सेंड नहीं होता है और आप लोग जो है कुछ मैसेश को डिलेट कर दीजे क्योंकि मैसेश का जो यह बॉक्स है का इस अगर फूल हो जाएगा मैसेश से तब भी आपके फॉर्म में मैसेश बगरा नहीं आएगा तो यहाँ पर से कुछ मैसेश को आप लोग डिलेट कर दीजे डिलेट करते ही आपका मैसेश आने लग जाएगा तो क पुझी इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Note 40 Pro Phone में Message Problem को Solve कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसा ना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में अब तक के लिए बबाई